डिज़ाइन बनाने के लिए हमने बाकरम की लंबाई तेरह इंच ली है और इसकी चौड़ाई साढ़े नौ इंच है। अब हमें बाकरम को फोल्ड करते हुए यहाँ से चार इंच की चौड़ाई पे टिक लगाना है। अब हम गले की लंबाई नापेंगे तो गले की लंबाई हमें साढ़े पाँच इंच लेना है। ऐसे टिक लगाते हुए अब हम स्केल की सहायता से इसे लाइन अप करेंगे। ये देखिए, ऐसे आपको स्केल की सहायता से लाइन अप कर लेना है। ऐसे लाइन अप करने के बाद अब हम यहाँ पे एक इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएंगे। जो हमने लंबाई पे टिक लगाया है वहाँ से हमें ऐसे एक इंच की चौड़ाई पे टिक लगाकर हल्का सा गोल शेप में ऐसे लाइन अप करना है। अब हमें इस साइड में ऐसे बकरम को घुमाते हुए लाइन अप कर लेना है। ऊपर की साइड का डिज़ाइन बनाने के बाद अब हमें नीचे की साइड का डिज़ाइन बनाने के लिए यहाँ से ऐसे सात इंच की लंबाई पे टिक लगा लेना है। अब हम इसे पत्ते की शेप में ऐसे लाइन अप करेंगे और ऊपर की साइड में ऐसे गोल शेप में हम लाइन अप कर लेंगे। अब जिस शेप में हमने लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ऐसे हमें डिज़ाइन की कटिंग कर लेना है। इसकी कटिंग करने के बाद इस्त्री की सहायता से हम इसे कपड़े पे ऐसे चिपका देंगे। अब सूट के कपड़े को ओपन करेंगे और गले के डिज़ाइन को हम यहाँ पर ऐसे लगाकर गले के डिज़ाइन के बीचों बीच में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हमें धागे को कट करना है। धागे को कट करने के बाद अब जिस शेप में हमारे गले के डिज़ाइन की कटिंग की गई है बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई चला देना है। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अब हमें यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करनी है। तो गले की डिज़ाइन की अंदर की साइड की हमें ऐसे एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग करनी है। पहले बीच में से कट करेंगे। अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम यहाँ से कट करेंगे, लेकिन सिलाई के हल्के से बगल में कट करना है, सिलाई के ऊपर कट नहीं करना है। तो ये देखिए, ऐसे हमने गले की डिज़ाइन की कटिंग कर ली है। अब हम इसे ऐसे फोल्ड करके सीधा करेंगे। अच्छे से आपको बाकरम को फोल्ड कर लेना है। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में इसे फोल्ड करने के बाद इसे परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए हम इसे इस्त्री कर लेंगे। इस्त्री करने पे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। तो ये देखिए, इस्त्री करने पे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ गया है। अब हमें इस डिज़ाइन को तैयार करने के लिए तीन इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेना है। कपड़े को हमें ऐसे फोल्ड करना है। कपड़े की लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जितना आपको घना चूनट चाहिए उतना लंबा आप कपड़ा ले सकते हैं।
कपड़े के किनारे की साइड में सिलाई चलाने के बाद अब हमें इसमें चूनट बनाना है। तो ऐसे हम इसमें चूनट बना लेंगे। तो ज़्यादा छोटे छोटे चूनट नहीं हमें बनानी है, थोड़ा बड़े बड़े चूनट हमें इसमें बनानी है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। बिल्कुल इसी तरीके से हम सारे कपड़े में ऐसे चूनट बनाकर तैयार कर लेंगे। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद इस लाइन के बगल में हमें चुनट के ऊपर एक और सिलाई चला देनी है। तो यहाँ से हम इसके ऊपर एक और सिलाई चला देंगे। ये देखिए, हमारा बहुत ही इजीली चुनट परफेक्ट शेप में बैठ गया है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े की कटिंग कर लेनी है। जो हमारा दूसरा लाइन है सिलाई वाला, उसे हमें कट कर लेना है। अब हमें इस चुनट को गले के डिजाइन में यहाँ पर लगाना है। जिस शेप में हमारा गले का डिजाइन है, बिल्कुल उसी शेप में चुनट को हमें ऐसे बैठाते हुए इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। चूनट को डिजाइन में ज्वाइंट करते समय कपड़े को ऐसे परफेक्ट शेप में बैठाते रहें और चूनट को भी, जिससे आपके डिजाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आएगा और आपका डिजाइन बहुत ही सुंदर लगेगा। यहाँ पे हमारा डिजाइन हल्का सा गोल शेप में है, तो चूनट को ऐसे परफेक्ट शेप में बैठाएंगे और डिजाइन को भी। फिर इसके ऊपर हम हल्का सा ऐसे सिलाई चलाएंगे। अब हम पीछे की साइड से एक्स्ट्रा चूनट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ से हमें एक्स्ट्रा चूनट को कट कर लेना है। ये देखिए, ऐसे हमने एक्स्ट्रा चूनट को कट कर लिया है यहाँ से। अब हमें डिजाइन के दूसरे साइड में भी चूनट लगा लेना है। तो यहाँ से हम डिजाइन के दूसरे साइड में भी चूनट लगा लेंगे। ये देखिए, दूसरे साइड में ऐसे हमें चूनट लगाना है डिजाइन में। इस तरीके से आप डिजाइन को और चूनट को परफेक्ट शेप में आसानी से बैठा सकते हैं। इस लाइन को कंप्लीट करते हुए यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा चूनट को भी।
इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें एक लंबा सा चौड़ा सा कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई कितनी है ये नाप लेते हैं। कपड़े की लंबाई 10 इंच है और इसकी चौड़ाई साढ़े छः इंच है। कपड़े पे हमें इस्त्री की सहायता से बाकरम को चिपकाकर कपड़े को हल्का सा यहाँ से फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई चला देना है। अब हम कपड़े के बीच में ऐसे छोटे छोटे चुनट बनाएंगे थोड़ी थोड़ी दूरी पे। ये देखिए हमने कपड़े में चार ऐसे चुनट बनाए हैं, तो आपको भी चार ऐसे चुनट बना लेने हैं। अब किनारे की साइड से चुनट को हम हल्का सा ऐसे फोल्ड करके दोनों साइड से सिलाई चला लेंगे। दोनों साइड में हमें चुनट को ऐसे फोल्ड कर लेना है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब हमें इस चुनट वाले डिज़ाइन को गले की डिज़ाइन में लगाना है। तो गले की डिज़ाइन में हम ऐसे इसे लगाएंगे। अब जिस शेप में हमारा गले का डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट करते हुए हमें इसके ऊपर ऐसे सिलाई चला लेनी है, जिससे हमारा डिज़ाइन परफेक्ट शेप में बैठ जाएगा। और फ्रेंड, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अब हमें डिज़ाइन में वाइट कलर का हाफ कटा हुआ मोती लगाना है। गोल शेप वाला मोती नहीं, हाफ कटा हुआ मोती ऐसा सारे चुनट में और डिज़ाइन में ऐसे मोती लगा देना है सुई धागा की मदद से। Thanks for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ।